ऑलराइट then, तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे किसी भी Non Perfect Square Number का square root कैसे फाइंड आउट किया जाता है, जिसके लिए एक नंबर मैंने लिखा है अंडर रूट 245। अगर फॉर्मूले से मैं कंपेयर करूं तो n होता है गिवन नंबर और x होता है नियरेस्ट परफेक्ट स्क्वायर नंबर। जैसे कि 245 का नियरेस्ट परफेक्ट स्क्वायर नंबर है 225, तो यहाँ पे 245 को मैं चाहूं तो 225 प्लस 20 लिख सकता हूं फॉर्मूले के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे 225 है मेरा x और मेरा y है 20। अगर मैं साइड में 225 की वैल्यू सोचूं, जो कि मन में सोच सकता हूं, दैट इज 15, तो इस फॉर्मूले के हिसाब से लिखूं तो अंडर रूट एक्स की वैल्यू होगी 15 प्लस y के बदले आएगा 20 अपॉन में 2 इंटू फिफ्टीन, 2 इंटू फिफ्टीन मतलब 30, 20 को 30 से कट करूंगा तो 2 बाई थ्री आ जाएगा मेरा, और यहां पर ये हो जाएगा मेरा 15 प्लस में 0.66, तो अंडर रूट 245 की वैल्यू होगी 15.66। तो आई होप ये वीडियो आपको इंफॉर्मेटिव लगी, अगर लगी है तो इसे शेयर जरूर करना और जाते आते वीडियो को लाइक जरूर करना।